Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, इस Video में मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूं कि इस बार NEET 21 exam के लिए 43 exam city increase हो रहे हैं। एग्ज़ाम सेंटर तो इंक्रीज होते रहते हैं, मगर Exam city increase होना बहुत ज़रूरी है। Exam city के अभाव में स्टूडेंट को अपने होम डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में एग्ज़ाम के लिए जाना होता है, या फिर आपके डिस्ट्रिक्ट में कोई Exam city है तो वो बहुत दूर है। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे बिहार जैसे इतने बड़े स्टेट में गया और पटना दो ही Exam city हैं, तो neet exam के दिन स्टूडेंट को एग्ज़ाम देने के लिए काफ़ी दूर जाना होता है। काफ़ी स्टूडेंट को तो पहले रोज़ ही जाना होता है। हालांकि एनटीए ने एग्ज़ाम टाइम दो बजे से करने से स्टूडेंट को काफ़ी राहत मिली थी, वो सेम डे को एग्ज़ाम सेंटर पहुंच सकते हैं, मगर फिर भी स्टूडेंट का Exam city दूर होने से डिस्टर्ब ज़रूर होता है। 2020 में भी Exam city increase करने के लिए काफ़ी रिक्वेस्ट की गई थी, मगर ये इंक्रीज़ नहीं हुए। लेकिन इस बार 125 Exam city की बजाय 198 Exam city होंगे, जिससे आपको एग्ज़ाम के लिए दूर नहीं जाना होगा। आपके नज़दीक का Exam city आप चूज कर सकते हैं। ये तो आपको पता चल ही गया होगा कि NEET 21 का एग्ज़ाम 12 सितंबर को है। अभी कौन-कौन से Exam city increase हुए हैं, आपके नज़दीक का एग्ज़ाम सेंटर कौन सा होगा, इसके बारे में हमें जानकारी आज शाम पाँच बजे बाद इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी होने के बाद मिलेगी। ये सारी इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन बुलेटिन में होगी और एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय आप अपने नज़दीक के Exam city चूज कर सकते हैं। आपको व आपके पेरेंट्स को दूर नहीं जाना होगा। तो बच्चों, ये एक खुशी की बात है। अभी इसके बारे में देखते हैं शाम पाँच बजे तक आपके नज़दीक का एग्ज़ाम सेंटर कौन सा होता है। जैसे ही इसके बारे में अपडेट मिलेगी मैं आपको लिस्ट बता दूंगा कि कौन-कौन से एग्ज़ाम सेंटर इंक्रीज हुए हैं। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए Video में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।